गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने अपने अमेज़न ऐप को यहाँ पे ओपन किया है। उसके बाद मैं जैसे ही अपने अमेज़न पे पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे पैसे जो है अमेज़न पे से ट्रांसफर करने के लिए उसके बाद आप लोग यहाँ पे लाइव देख सकते हो, मेरा जो ट्रांजैक्शन है वो यहाँ पे फेल्ड हो चुका है और नीचे लिख के आ चुका है your transaction was decline by your bank.
Few moments later.
मतलब कि मेरा ट्रांजैक्शन जो है मेरे बैंक की तरफ से डेक्लाइन कर दिया गया है क्योंकि मेरे बैंक की जो है लिमिट यहाँ पे एक्सीड हो चुकी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप भी जो है अमेज़न पे को यूज करते हो और आप जो है अमेज़न पे से अगर मनी ट्रांसफर कर रहे हो और आपका भी ट्रांजेक्शन जो है फेल्ड हो जा रहा है, आपकी लिमिट जो है एक्सीड हो चुकी है और आप जो है ट्रांजैक्शन कर रहे हो बार बार फेल्ड हो जा रहा है, लेकिन आप फिर भी जो है ट्रांजैक्शन करके अपना पैसा निकालना चाहते हो, तो आज की इस वीडियो को आप पूरी देख लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही कमाल की ट्रिक जो है बताने वाला हूं, जिसको अगर आप अप्लाई करते हो तो आप बहुत ही आसानी से अपने अमेज़न पे से ट्रांजैक्शन लिमिट जो है एक्सीड होने के बाद भी बहुत ही आसानी से पैसे निकाल पाओगे। अगर आपका पैसा निकालना जरूरी है आपके बैंक अकाउंट से तो, तो बहुत ही आसानी से निकाल पाओगे और लाइव में आपको निकाल के दिखाऊंगा ट्रांजैक्शन लिमिट एक्सीड होने के बाद भी। गाइस अगर आप भी करना चाहते हो तो इसके लिए आप जो है अपने अमेज़न ऐप को कर लेना ओपन। अमेज़न ऐप को ओपन करने के बाद आप जो है अमेज़न पे पे क्लिक कर देना, फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां से आपको क्या चीज करना है, यहाँ पे आपको स्कैन एनी क्यूआर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो कि आपको पहले वाले पेज पे ही ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका स्कैनर जो है ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या चीज करना है, आपको पेटीएम मर्चेंट अकाउंट का क्यूआर कोड यहां से स्कैन करना होगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपके अमेज़न पे में आपकी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन लिमिट जो है एक्सीड हो जाती है और आप जो है ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हो, ट्रांजैक्शन आपका बार बार फेल्ड हो जाता है, तो इसके लिए आपको पैसे निकालने के लिए आपको पेटीएम मर्चेंट की क्यूआर कोड को स्कैन करके उस पर पेमेंट करना होगा, तभी आप जो है पैसे निकाल पाओगे अपनी लिमिट जो है एक्सीड होने के बाद। तो यहाँ पे आप जो है पेटीएम मर्चेंट का क्यूआर कोड जो है स्कैन कर लेना, यहाँ पे गैलरी से भी कर सकते हो, डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो अगर आपके पास पेटीएम मर्चेंट अकाउंट नहीं है तो आप इसको खुद से जो है क्रिएट कर सकते हो। क्रिएट करना नहीं जानते हो तो आप जो है YouTube पे कोई भी वीडियो देख के बहुत ही आसानी से पेटीएम मर्चेंट अकाउंट क्रिएट कर लेना। क्रिएट करने के बाद उसका क्यूआर कोड का स्क्रीनशॉट ले लेना। उसके बाद आप जो है अमेज़न पे में आके यहाँ से स्कैन कर लेना। गाइस स्कैन करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अमाउंट डालने का ऑप्शन जो है मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे अमाउंट डाल देना। मैं आपको यहाँ पे लाइव जो है एक रुपए ट्रांसफर करके दिखाता हूँ ओनली दिखाने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक डाल के कंटिन्यू करता हूँ। उसके बाद अपना यहाँ पे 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 क्लिक करके यूपीआई पिन डाल दूंगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे लाइव देख सकते हो हमारा जो ट्रांजेक्शन है वो यहाँ पे बिल्कुल ही कंप्लीट हो चुका है। एक रुपए हमने जो है अपने अमेज़न पे से बहुत ही आसानी से ट्रांसफर जो है कर लिए हैं अपनी लिमिट जो है खत्म होने के बाद भी। जैसा कि मैंने आपको लाइव जो है शुरू में दिखाया था कि मेरे अमेज़न पे में मेरी जो लिमिट है वो यहाँ पे एक्सीड हो चुकी है और मेरा ट्रांजैक्शन जो है बार बार फेल्ड हो जा रहा है, लेकिन मैंने यहाँ पे लाइव आपको पेटीएम मर्चेंट के क्यूआर कोड पे स्कैन करके पेमेंट करके लाइव जो है दिखा दिया। लिमिट खत्म होने के बाद भी आप जो है ऐसे करके बहुत ही आसानी से अमेज़न पे से अपना पैसा जो है निकाल सकते हो, अगर आपको पैसा निकालना जरूरी है तो। अब गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, आप इसको तभी कर सकते हो जब आपके अमेज़न पे में आपकी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन लिमिट जो है एक्सीड होगी। अगर आपका कोई और लिमिट एक्सीड होगा, आपके बैंक अकाउंट की लिमिट एक्सीड होगी या फिर आपके अमेज़न पे की लिमिट एक्सीड होगी, तब आप जो है पैसे नहीं निकाल पाओगे। अगर आपका नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन लिमिट जो है एक्सीड होगा तभी जो है आप पैसे निकाल पाओगे। आप चाहे ट्राई करके देख लो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज सर वीडियो को लाइक करना, साथ में हमारे इस चैनल को प्लीज सर सब्सक्राइब कर लेना। और गाइस अगर आपका मन करे तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो अगर आप अर्निंग करना चाहते हो तो, क्योंकि मैं आपको Telegram Channel पे काफी सारे अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस जो है देता रहता हूं, इंफॉर्मेशन देता रहता हूं। तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव यू ऑल।